Today I will teach exercise 7.4 and your chapter is fractions. Now, now watch this video. Today we are going to comparing how we compare the fractions. यहाँ पे देखिए फ्रैक्शंस होते हैं जो उसे कंपेयर करना बहुत ईजी होता है। जैसे सपोज आपके पास दो फ्रैक्शन दीजिए कि टू बाई फाइव है और यहाँ पे दीजिए थ्री बाई फाइव है और कह दिया कि ये फ्रैक्शन बड़ा है कि ये फ्रैक्शन बड़ा है, तो आप कैसे देखेंगे, कैसे कंपेयर करेंगे? तो आज हम उस चीज़ पे डिस्कशन करेंगे यहाँ पे। तो तीन पॉइंट है, वन टू एंड थ्री। इन्हीं तीन पॉइंट से हम एक्सरसाइज 7.4 करने जा रहे हैं। तो आप ध्यान से देखिए, अगर आपका जो डिनोमिनेटर होता है, यानी कि जो ये नीचे वाला जो नंबर है, डिनोमिनेटर अगर आपका सेम होता है तो हम ऊपर वाले नंबर देखते हैं। अगर ऊपर का नंबर जिसका बड़ा होगा, अब देख लीजिए टू और थ्री में ये थ्री बड़ा है, ठीक है, तो ये वाला फ्रैक्शन बड़ा है। कौन सा वाला फ्रैक्शन बड़ा है? ये वाला, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, अगर यहाँ पे टू बाई फाइव लिखा हुआ है, यहाँ पे थ्री बाई फाइव लिखा हुआ है, तो हम कहेंगे भाई थ्री बाई फाइव क्या है, बड़ा है। क्यों? क्योंकि नीचे का नंबर अगर सेम है तो ऊपर का नंबर जो बड़ा होता है, यानी कि न्यूमरेटर अगर जो बड़ा है वो पूरा का पूरा फ्रैक्शन ही बड़ा होता है, ठीक है। तो ये वाला फ्रैक्शन आपका क्या हो जाएगा, बड़ा। तो वही यहाँ पर भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर डिनोमिनेटर अगर सेम है तो हम न्यूमरेटर देखते हैं कौन सा बड़ा है, फोर बड़ा है। इसका मतलब ये पूरा फ्रैक्शन ही बड़ा है, ये पूरा का पूरा फ्रैक्शन क्या है, बड़ा है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है। सेकंड, अब देखिए अगर आपके पास इस टाइप का फ्रैक्शन आता है कि ऊपर का नंबर सेम है, ऊपर का नंबर क्या है, सेम, यानी कि न्यूमरेटर क्या है, सेम है, तो आप क्या करेंगे, तो हम देखते हैं जिसका डिनोमिनेटर सबसे छोटा होता है वो फ्रैक्शन ही सबसे बड़ा होता है, ठीक है। तो इसके डिनोमिनेटर देखिए कौन सबसे छोटा है, तो नाइन छोटा है, तो इसका मतलब पूरा फ्रैक्शन क्या है, बड़ा, ठीक है। तो आपने कंफ्यूज नहीं होना है, आप ध्यान से समझिए कि अगर न्यूमरेटर क्या होता है, सेम होता है, तो डिनोमिनेटर जिसका छोटा होता है वो फ्रैक्शन क्या होता है, बड़ा, ठीक है। और यहाँ पे क्या था कि अगर डिनोमिनेटर सेम है, अगर डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर जिसका बड़ा होगा वो फ्रैक्शन बड़ा होता है, ठीक है। तो इस तो इन दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पर देखिए कि कौन बड़ा है, आप बता सकते हैं इन दोनों में कौन बड़ा है। तो यहाँ पे न्यूमरेटर बराबर है तो डिनोमिनेटर किसका छोटा है, इसका छोटा है, ये छोटा है ग्यारह से, तो इसका मतलब ये फ्रैक्शन बड़ा है, ये वाला फ्रैक्शन क्या है, बड़ा है। और जो बड़ा होता है उसकी तरफ मुंह क्या हो जाता है, खुला हो जाता है, तो इसका मुंह इस तरफ के लिए क्या है, खुला है, क्योंकि ये बड़ा है, ठीक है। अगर तीसरा केस आ जाता है कि ना ऊपर के नंबर सेम हो ना ही नीचे के नंबर सेम हो, एक एग्जांपल लेते हैं कि यहाँ पर लेंगे हमने सपोज फाइव बाई फोर और यहाँ पर ले लिया हमने थ्री बाई फाइव ले लिया हमने, तो देख लीजिए ना ही न्यूमरेटर दोनों के सेम है ना ही दोनों की डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, तो यहाँ पे एक बहुत ही ईजी मेथड आता है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड, ठीक है। हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। तो इसका मल्टीप्लाई यहाँ करते हैं और इस फोर का मल्टीप्लाई इस थ्री के साथ करते हैं। तो यहाँ पे फाइव का फाइव के साथ हो गया तो कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। फोर का जब थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेल्व। अब इन दोनों में बड़ा कौन है, इन दोनों में ट्वेंटी फाइव क्या है, बड़ा है। तो इधर के लिए मुंह ओपन है तो इसके लिए भी, इधर के लिए भी क्या होगा, मुंह ओपन होगा। तो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन क्या है, बड़ा है।
ठीक है, इधर के लिए मुँह ओपन है तो इसका मतलब इधर के लिए भी मुँह ओपन होगा इसका, तो यानी कि ये फ्रैक्शन क्या हो गया, बड़ा हो गया। तो दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है कि नाइन बाई टेन, यहाँ पर लिखा है सिक्स बाई फाइव, ना ही ऊपर के नंबर सेम है ना ही नीचे के नंबर सेम है। ठीक है, तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई, फाइव का मल्टीप्लाई नाइन के साथ करेंगे तो फोर्टी फाइव आ जाएगा, टेन का मल्टीप्लाई सिक्स से करेंगे तो आपका सिक्सटी आ जाएगा। कौन बड़ा है, सिक्सटी बड़ा है, तो इसका मतलब इधर के लिए साइन आएगा, तो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन आपका क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा इससे। ओके स्टूडेंट्स, तो ये तीन चीज़ें आपने अपने दिमाग में बैठा के रखनी है, क्योंकि हम seven point three, अ, सेवन पॉइंट फोर में इस पे बेस्ड क्वेश्चन करने जा रहे हैं। Okay, now exercise 7.4 question number first. तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में लिखा हुआ है राइट ईच फ्रैक्शन। अब आपने फ्रैक्शन के रूप में लिखना है इसको, ठीक है, arrange them ascending and descending order, तो उसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में भी लगाना है, ठीक है, बढ़ते हुए क्रम में भी घटते हुए क्रम में भी लगाना आपने, ठीक है, और उसके बीच साइन भी लगाना है आपने, ठीक है, लेस देन इक्वल का और ग्रेटर देन का, ये तीन साइनें यूज करके आपने करना है। तो सबसे पहले हम ए पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं, बी आप इसको देख के कर सकते हैं, तो मैं बी पार्ट नहीं कर रहा हूँ, वो आप खुद करेंगे। तो इसको फ्रैक्शन के रूप में कैसे लिखेंगे, कितने पार्ट पे कलर है, one two three, three part पे कलर है, कितने पार्ट में से कितने पार्ट हैं टोटल यहाँ किए हुए, one two three four five six seven eight, ठीक है, तो यहाँ पर एट, अ, पार्ट में से थ्री पे क्या है, कलर है। दूसरा देखिए यहाँ पे कितने पार्ट पे कलर है, वन टू थ्री फोर, सिर्फ फोर पार्ट पे कलर है, और टोटल कितने पार्ट है इसमें, one two three four five six seven eight, ठीक है। यहाँ पे देखिए कितने पार्ट पे कलर है, one two three four five six, six part पे कलर है एट पार्ट में से। यहाँ पे कितने पार्ट पे कलर है, सिर्फ एक ही पार्ट पे कलर है, कितने पार्टों में से, एट पार्ट में से। तो अब आपने इसको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है और इस साइन को यूज करके, ठीक है। तो यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर में लगाएंगे हम, यानी कि बढ़ते हुए क्रम में लगाएंगे। तो सबसे छोटे को पहले लिखेंगे, फिर थोड़ा बड़ा, फिर थोड़ा बड़ा और फिर थोड़ा बड़ा। तो यहाँ पे लगाइए असेंडिंग ऑर्डर में। तो सबसे छोटा कौन सा है इसमें से, तो डिनोमिनेटर अगर सेम होता है तो हम न्यूमरेटर को देखते हैं, ठीक है, जिसका न्यूमरेटर सबसे छोटा वो सबसे छोटा होता है, आपको पता ही है, ठीक है। तो इसका न्यूमरेटर क्या है, सबसे छोटा है वन बाई एट, तो ये छोटा है। इससे थोड़ा बड़ा क्या हो गया, थ्री बाई एट, उससे थोड़ा बड़ा फोर बाई एट, उससे थोड़ा बड़ा सिक्स बाई एट। तो यहाँ पर इस तरीके से साइन आ जाएंगे। क्यों? क्योंकि वन बाई एट छोटा है थ्री बाई एट से, थ्री बाई एट छोटा है फोर बाई एट से, फोर बाई एट छोटा है सिक्स बाई एट से। तो लेस देन का मार्क लगा दिया हमने, ठीक है। यानी कि इधर के लिए देखेंगे तो छोटे नंबर, इधर के लिए देखेंगे तो बड़े नंबर, ठीक है। डिसेंडिंग ऑर्डर में भी लगाना है इसको, घटते हुए क्रम में भी लगाना है। तो सबसे बड़ा नंबर इसमें कौन सा होगा, जिसका न्यूमरेटर सबसे बड़ा है, कौन सा सबसे बड़ा है, ये, ठीक है। तो सिक्स बाई एट बड़ा है। उसके बाद छोटा, थोड़ा इससे छोटा कौन सा है? फोर बाई एट है। थोड़ा और छोटा थ्री बाई एट हो जाएगा। और थ्री बाई एट से भी छोटा क्या है? वन बाई एट ठीक है? तो सिक्स बाई एट सबसे बड़ा है, उसके बाद थोड़ा ही छोटा हो गया, थोड़ा ही और छोटा हो गया और ये थोड़ा और छोटा हो गया। तो ओके तो यहाँ पर साइन यूज़ करने के लिए कहा था, इसलिए हमने इसके बीच साइन यूज़ किया हुआ है। क्लियर स्टूडेंट्स तो यहाँ पे आप क्लियर समझ गए होंगे। नाउ इसका अब सी पार्ट है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो ये फ्रैक्शंस है, इन्हें आपने नंबर लाइन में दिखाना है, ठीक है? और उसके बाद इनके बीच आपने साइन भी लगाना है, ये आपको क्वेश्चन किए गए हैं। तो सबसे पहले नंबर लाइन में इसको दिखा देते हैं। तो हमने ज़ीरो से लेकर यहाँ पे नंबर लिख दिए हैं। तो देखिए सबके अपॉन में सिक्स है। तो ज़ीरो से वन तक हम सिक्स इक्वल पार्ट करते हैं, ठीक है? सबके डिनोमिनेटर क्या है? छः है तो हम छः इक्वल पार्ट करते हैं। तो हम इसके छः इक्वल पार्ट कर देंगे, सबके सबके नीचे छः लिख देंगे। तो ये सिक्स इक्वल पार्ट हो गए ज़ीरो से वन तक, ठीक है? तो छः इक्वल पार्ट हो गए ज़ीरो से वन तक। देख लीजिए ज़ीरो से वन तक यहाँ तक है। Six by six means one, ठीक है? तो ज़ीरो से वन तक हमने छः इक्वल पार्ट कर दिए, ये वन से ऊपर के हैं। तो इस तरीके करते हैं। अब हम टू बाई सिक्स कहाँ पे है? यहाँ पे फोर बाई सिक्स कहाँ पे यहाँ पे एट बाई सिक्स कहाँ पे यहाँ पे और सिक्स बाई सिक्स कहाँ पे यहाँ पे ठीक है? अब इसको क्या लगाना है? असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है आपने। क्योंकि क्वेश्चन किया गया था कि इसको असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है तो इनको भी असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना होगा। तो असेंडिंग मतलब छोटे से बड़े की ओर। तो सबसे छोटा कहाँ है इसमें? तो सबसे छोटा यही होगा आपका टू बाई सिक्स इससे बड़ा क्या है? फोर बाई सिक्स और उससे बड़ा आपका सिक्स बाई सिक्स उससे बड़ा आपका एट बाई सिक्स ठीक है, इनमें से हमने चूज़ किया वन टू थ्री फोर में से। तो ये हो गया, ठीक है। तो ये आप क्लियर समझ गए होंगे। यहाँ पर अगर हम नंबर से दिखाते हैं तो ये आपका ए हो गया और ये आपका बी हो गया, ये आपका सी है और ये आपका डी है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो ए आएगा पहले, फिर बी आएगा, फिर डी आएगा, फिर सी आएगा, क्योंकि इधर के लिए अगर चलते हैं तो नंबर उतना बड़ा होता जाता है, ये आपको मैंने पहले भी बताया हुआ है। तो ए से थोड़ा बड़ा बी है, बी से थोड़ा बड़ा डी है, डी से थोड़ा बड़ा सी है, तो उस तरीके से हमने इसको लिखा हुआ है। डिसेंडिंग ऑर्डर यानी घटते हुए क्रम में, तो पहले सबसे बड़ा लिखेंगे तो ये सबसे बड़ा ये वाला है एट बाई सिक्स, और उसके बाद क्या है सिक्स बाई सिक्स, उसके बाद क्या है फोर बाई सिक्स, और उसके बाद क्या है टू बाई सिक्स, ठीक है। घटते हुए क्रम मतलब जब इधर के लिए चलते हैं तो वो नंबर उतना क्या होता है, छोटा होते जाता है। तो पहले सी वाला लिखेंगे, फिर डी वाला, फिर बी वाला, फिर ए वाला। ओके स्टूडेंट्स, now अब हमने इसके बीच साइन लगाने हैं। तो देखिए अगर डिनोमिनेटर अगर सेम होता है तो न्यूमिनेटर जिसका बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा होता है। तो कौन बड़ा है? फाइव बड़ा है, इसका मतलब ये पूरा का पूरा फ्रैक्शन ही बड़ा है। फिर यहाँ पे देखिए जीरो बाई सिक्स मतलब ये जीरो है, इसका आंसर सिर्फ जीरो आएगा। जीरो बाई सिक्स मतलब जीरो होता है। जीरो बाई टेन भी कहेंगे तो आंसर क्या होगा? जीरो होगा, ठीक है।
तो आप बताइए कौन बड़ा है? तो यहाँ पर आपको क्लियर नजर आ रहा है कि अगर डिनोमिनेटर क्या है, सेम है, तो न्यूमरेटर जिसका बड़ा फ्रैक्शन बड़ा होता है। थ्री बड़ा है जीरो से तो ये फ्रैक्शन बड़ा है। यहाँ पे देखिए डिनोमिनेटर यहाँ पर सेम है, तो न्यूमरेटर जिसका बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा, तो छः बड़ा है ऊपर का तो ये फ्रैक्शन बड़ा। फिर यहाँ पे देखिए डिनोमिनेटर अगर सेम है तो ऊपर का जो नंबर बड़ा होता है वो पूरा का पूरा फ्रैक्शन ही बड़ा होता है। तो एट और फाइव में एट बड़ा है तो इसका मतलब ये फ्रैक्शन बड़ा है, eight by six. I hope you understand this. Now next question, question number three है यहाँ पर, क्योंकि सेकंड आप खुद कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है make five more such pair and put appropriate sign. आपने साइन लगाना है, यानी कि आपने लेस देन, इक्वल और ग्रेटर देन का मार्क लगाना है इनके बीच, ठीक है। तो आपने पांच अपने तरफ से बनाने थे ऐसे पेयर, तो मैंने पांच अपने तरफ से यहाँ पे बनाने हैं, जिसमें मैंने one two three and four बनाया है। एक आप खुद अपने लिए बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपने तरफ से कोई भी एग्जाम्पल लेना है, जैसे मैंने यहाँ पे three by seven, six by seven ले लिया, या मैंने three by eight, zero by eight ले लिया, यहाँ पे मैंने two by eleven, one by eleven ले लिया, यहाँ पे वन बाई नाइन और यहाँ पे वन बाई नाइन ले लिया जैसे। तो इस तरीके के मैंने यहाँ पे नंबर ले लिए, ठीक है। तो आप एक नंबर खुद लेंगे, दो फ्रैक्शन, सॉरी दो फ्रैक्शन आप खुद लेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपने अप्रोप्रिएट साइन भी लगाने हैं। तो देखिए कौन नंबर, कौन सा फ्रैक्शन बड़ा होगा, ये फ्रैक्शन बड़ा है कि ये फ्रैक्शन बड़ा है, तो उसका पता कब चलता है। अब हम इसमें देखते हैं कि भाई डिनोमिनेटर सेम है, तो न्यूमरेटर जिसका बड़ा होगा वो फ्रैक्शन बड़ा होता है। तो थ्री और सिक्स में सिक्स बड़ा है, तो इसका मतलब पूरा का पूरा जो फ्रैक्शन है वो बड़ा है, ठीक। यहाँ पर भी देखिए डिनोमिनेटर सेम है, तो न्यूमरेटर जिसका बड़ा होता है वो फ्रैक्शन बड़ा होता है। तो थ्री और जीरो में थ्री बड़ा है, तो इसका मतलब ये फ्रैक्शन आपका बड़ा है, ठीक। यहाँ पर भी देखिए two by eleven, one by eleven में डिनोमिनेटर सेम है, तो हम न्यूमरेटर को देखते हैं, जिसका न्यूमरेटर बड़ा होता है वो पूरा का पूरा फ्रैक्शन ही बड़ा होता है, तो ये फ्रैक्शन बड़ा है। यहाँ पे वन बाई नाइन, यहाँ पे वन बाई नाइन, तो ये दोनों बराबर हो गए। एक एग्जाम्पल आप खुद बनाएंगे अपने लिए, ठीक। यहाँ पर अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर। तो लिखा हुआ है कि नेम दी फ्रैक्शंस, आपने फ्रैक्शंस में लिखना है, arrange them in ascending order, उसके बाद उसको असेंडिंग ऑर्डर में भी लिखना है। तो इसको फ्रैक्शन में लिखेंगे तो सिर्फ टू पे कलर है, कितने में से, one two three four five six, six में से टू पे कलर है। यहाँ पे थ्री पे कलर है छह में से, यहाँ पे वन ही पे कलर है छह में से, यहाँ पे कितने पे कलर है, one two three four five, five पे कलर है सिक्स में से, यहाँ पे कितने पे कलर है, फोर पे कलर है सिक्स में से, यहाँ पे एक पे भी कलर नहीं है तो जीरो पे कलर है सिक्स में से, एक पे भी नहीं है यानी कि जीरो। यहाँ पे सिक्स पे कलर है कितने में से, सिक्स में से। अब इन फ्रैक्शनों को जो आपको फ्रैक्शंस मिले हैं इसको असेंडिंग ऑर्डर में आपने लगाना है, यानी कि बढ़ते क्रम में। तो इनमें सबसे छोटा कौन सा होगा? अब देखिए सबके डिनोमिनेटर छोटे हैं, सेम है, सबके डिनोमिनेटर क्या है, सेम है। तो हम ऊपर के नंबर देख के पता लगाते हैं, ऊपर का नंबर जितना बड़ा होता जाएगा वो फ्रैक्शन उतना बड़ा होता जाता है। तो असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है तो सबसे पहले सबसे छोटे को लिखना पड़ेगा, तो सबसे छोटा है जीरो वाला, जीरो बाई सिक्स। उसके बाद आपका ज़ीरो बाई सिक्स के बाद वन बाई सिक्स है, वन बाई सिक्स के बाद आपका टू बाई सिक्स हो गया, उसके बाद आपका थ्री बाई सिक्स हो गया, उसके बाद आपका फोर बाई सिक्स हो गया, उसके बाद आपका फाइव बाई सिक्स हो गया, उसके बाद सिक्स बाई सिक्स हो गया। देख लीजिए, ये छोटा है, ये थोड़ा बड़ा है, ये और बड़ा है, ये और बड़ा है, ये और बड़ा, ये और बड़ा, और बड़ा, क्योंकि ऊपर का नंबर जैसे जैसे बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे वो फ्रैक्शन क्या होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा, अगर डिनोमिनेटर क्या है, सेम है तब। ओके, तो यहाँ पर हमने इसको क्या लगा दिया है, असेंडिंग ऑर्डर में लगा दिया है, और ये क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। Now question number five, question number five में लिखा है लुक एट द फिगर। अब आपने फिगर में देखना है, तो यहाँ मैंने फिगर नहीं बनाए हुए हैं, आप अपनी बुक के फिगर में देखिए वो क्या कहता है, तो उसमें आपको इस तरीके दिखा रहा होगा, ठीक है। ये पूरा का पूरा एक पार्ट मान के चलते हैं, ठीक है। तो किसी में आपको दिखा रहा होगा कि भाई इसके सिर्फ दो इक्वल पार्ट किए हैं, बड़े बड़े दो टुकड़े कर दिए हैं, ठीक है। फिर इसी, इसी पार्ट के तीन इक्वल पार्ट कर दिए छोटे छोटे, ठीक है। तो यानी कि अब ये और भागों में क्या हो गया, छोटे छोटे भागों में टूटता जाएगा। तो इस तरीके उसमें दिखाए हुए हैं। तो इसमें बाद में लिखा हुआ है कि आपने क्या करना है, ये वाले साइन लगाने हैं, लेस देन, ग्रेटर देन और इक्वल के साइन लगाने हैं इन फ्रैक्शनों में, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ ए बी सी लिखा हुआ है, आप डी ई एफ और जो भी आपको दिया हुआ है उसमें आप उसको खुद कर सकते हैं। जैसे ए होगा, बी होगा, सी होगा, वैसे आपके वो सारे के सारे भी हैं, तो उनको आप खुद कर सकते हैं। तो जिसमें मैं आपको ए पार्ट बता रहा हूँ कि ए पार्ट कैसे सॉल्व करें। अब देखिए यहाँ पे ऊपर का नंबर सेम है, अगर न्यूमरेटर सेम होता है तो हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को देखते हैं, जिसका डिनोमिनेटर सबसे छोटा वो फ्रैक्शन उतना बड़ा, ठीक है। तो यहाँ पे छह और तीन में सबसे छोटा तीन है, तो इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन ही बड़ा है, ठीक। यहाँ पे देखिए ना ही ऊपर के नंबर सेम है, ना ही नीचे के नंबर सेम है, तो यहाँ पे कौन सा मेथड यूज होगा, थर्ड मेथड, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड। तो इसमें क्रॉस करेंगे तो थ्री के साथ चले जाएगा सिक्स और फोर चले जाएगा टू के साथ, क्रॉस मल्टीप्लाई, ठीक है। और इसका आंसर आ रहा है थ्री सिक्स एटीन और इसका आंसर आ रहा है फोर टू जा एट। तो इन दोनों में कौन बड़ा है, तो इन दोनों में एटीन बड़ा है। तो इधर के लिए मुंह ओपन हो रहा, समझ लो ये वाला फ्रैक्शन ही क्या है, बड़ा है। ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब ये वाला पार्ट है। अब देखिए ऊपर का नंबर सेम है, न्यूमिनेटर अगर सेम होता है तो हम डिनोमिनेटर को देखते हैं, डिनोमिनेटर जिसका छोटा वो फ्रैक्शन उतना बड़ा, तो थ्री छोटा है फोर से, इसका मतलब ये वाला फ्रैक्शन ही बड़ा है। क्लियर स्टूडेंट्स? नाउ अब इसमें क्वेश्चन में लिखा हुआ था कि my, make five more such problems, पांच और ऐसे प्रॉब्लम्स बनाओ आप, जैसे ये नहीं है वैसे आपको पांच और बनाने हैं, तो आप खुद बना सकते हैं इस तरीके से, अपने को खुद काम दे सकते हैं। जैसे फाइव बाई एट लिख दो या टू बाई थ्री लिख दो, फिर दूसरा बना दो एक टू बाई नाइन लिख दो, या लिख दो थ्री बाई फोर, और इसको सॉल्व करो कि कौन बड़ा है, ये बड़ा है कि ये बड़ा है, ये बड़ा है कि ये बड़ा है। तो इस तरीके आपने पांच और बनाने हैं। तो दो मैंने यहाँ पे बना के दिखा दिया आपको, और इसको सॉल्व करेंगे तो आपको बड़ा छोटे का पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये आप खुद करिएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पे अब, how quickly can you do this. अब लिखा हुआ है कि कितने जल्दी आप इसको कर सकते हैं और आपने ये वाले साइन लगाने हैं, ठीक है। तो हम इसमें प्रॉपर्टीज यूज करेंगे। अगर ऊपर के नंबर सेम है तो हम नीचे के नंबर देखते हैं कि नीचे के नंबर जिसका सबसे छोटा वो फ्रैक्शन उतना बड़ा होता है। तो टू और फाइव में टू छोटा है तो ये फ्रैक्शन ही बड़ा है, ये वाला फ्रैक्शन क्या हो जाएगा आपका बड़ा। फिर यहाँ पे देखिए ना ही ऊपर के नंबर सेम है ना ही नीचे के नंबर सेम है, तो हम इसमें करते हैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज। तो टू चले जाएगा सिक्स के साथ और एंड लिख दिया यहाँ पे मैंने फोर चले जाएगा थ्री के साथ। तो टू सिक्स होता है ट्वेल्व और फोर थ्री होता है ट्वेल्व, तो ये दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब ये दोनों भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। नाउ अब यहाँ पे देखिए कि दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, यहाँ पे यहाँ पे डिनोमिनेटर क्या है, सेम है। तो हम न्यूमरेटर देखते हैं, न्यूमरेटर जिसका बड़ा वो फ्रैक्शन बड़ा होता है, ठीक है। तो थ्री और सिक्स में सिक्स बड़ा है तो इसका मतलब ये फ्रैक्शन बड़ा है। तो कितने जल्दी हमने इस क्वेश्चन को कर लिया है। ए बी और ई पार्ट किया हुआ है, जी एच और के, बाकी आप इसके मिसिंग पार्ट आप खुद कर सकते हैं। तो जी पार्ट देखिए यहाँ पे, अब देखिए ऊपर के नंबर भी सेम नहीं है, नीचे के नंबर भी सेम नहीं है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। वन चले जाएगा, ये एट चले जाएगा वन के साथ, ये फोर चले जाएगा टू के साथ, ठीक है। तो वन एट जब एट होता है और फोर टू जब एट, तो इसका मतलब ये दोनों के दोनों बराबर हैं, तो ये दोनों फ्रैक्शन भी बराबर होंगे, ठीक है। दूसरे तरीके से भी कैसे कर सकते हैं, देखिए टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो इसका आंसर भी वन अपॉन फोर, इधर भी वन अपॉन फोर, इधर भी वन अपॉन फोर, तब भी बराबर है। तो इस तरीके से करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अब देखिए यहाँ पे भी देखिए ऊपर के नंबर ना ही सेम है ना ही नीचे के नंबर सेम है, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तो ये फाइव चले जाएगा सिक्स के साथ एंड ये टेन चले जाएगा फोर के साथ, तो सिक्स फाइव जो होता है आपका थर्टी और टेन फोर जो होता है फोर्टी, तो कौन बड़ा है, फोर्टी बड़ा है, तो फोर्टी की तरफ मुंह ओपन हो जाएगा, तो इसका मतलब इधर के लिए भी मुंह ओपन हो जाएगा इसका। नाउ यहाँ पर देखिए ऊपर के ना ही नंबर सेम है ना ही नीचे के नंबर सेम है, क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये ट्वेंटी वन चले जाएगा फाइव के साथ और ये सेवन चले जाएगा फिफ्टीन के साथ, ठीक है। तो फाइव को ट्वेंटी वन से इंटू कीजिए तो कितना आता है, एक सौ पाँच आ जाएगा आपका, ठीक है। और यहाँ पे फिफ्टीन को सेवन से इंटू करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, वन एंड फाइव आ जाएगा यहाँ पे भी। तो दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब दोनों फ्रैक्शन भी बराबर होंगे, ये फ्रैक्शन और ये फ्रैक्शन। अब कैसे बराबर हुए देख लीजिए, अगर इसको काट करते हैं तो फाइव थ्री जा होता है, सॉरी थ्री फाइव जा होता है फिफ्टीन और थ्री सेवन जो होता है ट्वेंटी वन, तो यहाँ पर भी फाइव सेवन आया, यहाँ पर भी फाइव सेवन आया, तो ये दोनों का मतलब इक्वल है, दोनों इक्वल है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें पता चल गया कि दोनों फ्रैक्शन इक्वल है। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन है यहाँ पे आप, आपके पास, तो इसमें लिखा हुआ है कि the following fraction represent just three different numbers, ठीक है। तो जो ये फ्रैक्शन है वो तीन डिफरेंट नंबरों को शो करेगा। अगर आप इसको सॉल्व करते हैं तो तीन नंबर ये शो करेगा, ठीक है। Separate them in to three groups और उसको तीन ग्रुपों में बांट दीजिए, ठीक है। यानी कि सबका आंसर तीन सेम नंबर आएगा आपका। अब कैसा आएगा वो मैं आपको बता दूंगा, सॉल्व करने पर पता चल जाएगा। और इक्विवेलेंट फ्रैक्शन को आपने एक साथ रखना है, ठीक है। तीन ग्रुप, तीन ग्रुप बनाने हैं इक्विवेलेंट फ्रैक्शन के, ठीक है। तो आप देखेंगे one by two, one by two, one by two होंगे तो उसका एक ग्रुप, अगर two by three, two by three होंगे तो उसका दूसरा ग्रुप, अगर five by eight, five by eight इस तरीके का आपका आ जाता है तो ये तीसरा ग्रुप बन जाएगा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन का। इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में कौन से फ्रैक्शन आते हैं जो इक्वल होते हैं, one by two, one by two, one by two, three, five by eight, five by eight, five by eight, तो उसका अलग अलग ग्रुप में आपने बनाना है, ठीक है। By changing each into simplest form, आपने इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करना है। तो सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे चेंज करते हैं, तो सबसे पहले हम उसको देखते हैं। जब तक ये एक ही नंबर से डिवाइड हो रहा है तब तक हम इसको कट करते जाते हैं। अब टू और ट्वेल्व दोनों ही टू की टेल में आते हैं, तो टू वन जा ये टू कट गया, टू सिक्स जा ये ट्वेल्व आपका कट गया। अब वन बाई सिक्स एक ही टेबल में नहीं आते हैं, ठीक है। तो यहीं पे ये आंसर कंप्लीट हो जाता है वन बाई सिक्स। अब ये कटेंगे नहीं इससे आगे। थ्री बाई फिफ्टीन आपने देखा थ्री की टेल में आता है, थ्री वन जा आपका थ्री होता है, थ्री फाइव जा आपका फिफ्टीन होता है। अब वन बाई फाइव आप एक ही टेबल से कटते नहीं है तो वन बाई फाइव आपका आंसर, ठीक है। इसका आंसर देखते हैं तो दोनों ही टू की टेल में आते हैं। देख लीजिए टू फोर जा एट, टू ट्वेंटी फाइव जा आपका फिफ्टी। मैंने मनी मन में टू से फिफ्टी को डिवाइड किया है, आप रफ में भी कर सकते हैं, टू से टू से फिफ्टी को डिवाइड तो आपका ट्वेंटी फाइव ही आ जाएगा। फिर फोर और ट्वेंटी फाइव एक ही टेल में नहीं आते हैं तो ये आंसर आपका हो जाएगा। सिंपलेस्ट फॉर्म में ये चेंज हो चुका है, यानी कि इससे आगे ये चेंज नहीं हो सकता क्योंकि अब ये एक ही टेबल में नहीं आते हैं, फोर भी ट्वेंटी फाइव भी। यहाँ पे देखिए ये दोनों टू की टेल में आते हैं, टू एट जा होता है सिक्सटीन और टू फाइव जो होता है ये वाला टेन और जीरो का जीरो। फिर टू फोर जा होता है एट और टू ट्वेंटी फाइव जा होता है फिफ्टी, ठीक है। तो फोर और ट्वेंटी फाइव आप एक ही टेल में नहीं आते हैं तो यहीं पे ये सॉल्व हो जाता है। इसका आंसर आया फोर बाई ट्वेंटी फाइव, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए यहाँ पे टेन वन जा आपका टेन कट गया, टेन सिक्स जा सिक्सटी। अब वन और सिक्स एक ही टेल में नहीं आता है तो इसे आगे कट नहीं सकते, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज हो चुका है। तो इसका आंसर आया वन बाई सिक्स। नाउ अब यहाँ पे एफ वाला पार्ट है, तो ये दोनों के टेल में किसके टेल में आते हैं, फिफ्टीन के टेल में, ठीक है। फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और फिफ्टीन कितना जा होता है सेवेंटी फाइव, फाइव जा सेवेंटी फाइव, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए दोनों ही किसके टेल में आ रहे हैं, सिक्स के टेल में आ रहे हैं, तो सिक्स टेन जा आपका सिक्सटी और सिक्स टू जा आपका ट्वेल्व होता है। Now to one जा टू एंड टू फाइव जा ये टेन भी आपका कट गया, तो यहाँ पर आंसर आया आपका वन बाई फाइव, इसका आंसर आया आपका वन बाई फाइव। फिर यहाँ पे देखिए ये दोनों किसके टेल में आ रहे हैं, तो ये दोनों आपके एट की टेबल में आ रहे हैं। एट टू जा आपका सिक्सटीन, फिर एट वन जा एट और एट टू जा सिक्सटीन। एट से मैंने नाइन्टी सिक्स को डिवाइड किया तो आपको ट्वेल्व आ गया। फिर टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो इसका आंसर कितना है? One by six, one by six. अब इससे ज़्यादा ये कट नहीं रहा, इसलिए यहाँ पे हमने छोड़ दिया। अब यहाँ पे इसको भी कट करना है, तो ये किसके टेल में आ रहा है? तो ये आपको थ्री के टेल में नजर आएगा कि थ्री फोर जा होता है ट्वेल्व और थ्री टू जा होता है सिक्स और थ्री फाइव जा होता है फिफ्टीन। थ्री से मैंने इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है। थ्री से मैंने सेवेंटी फाइव को डिवाइड किया है, तो थ्री टू जा आपका सिक्स, तब बचा वन फाइव फिफ्टीन और थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो आंसर कितना है? ट्वेंटी फाइव। तो थ्री से मैंने सेवेंटी फाइव को कट किया तो ट्वेंटी फाइव आएगा, यानी कि मन में मैंने उसको डिवाइड किया है। अब फोर और ट्वेंटी फाइव एक ही टेल में नहीं आते हैं, तो ये आपका आंसर। अब इसको भी सॉल्व करना है, तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व होता है, ट्वेल्व सिक्स जा आपका सेवेंटी टू होता है, तो इसका आंसर कितना है? One by six. अब ये लास्ट के दो रह गए, इसको भी सॉल्व करेंगे। अब थ्री और एट ये किसके टेल में आएंगे? तो यहाँ पे थ्री बाई एट नहीं था, थ्री बाई एटीन था, सॉरी क्वेश्चन में एटीन लिखा हुआ था। अब देखिए थ्री और एटीन थ्री के टेल में आता है, three one three, three six eighteen, तो आंसर आया वन बाई सिक्स, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो फोर और ट्वेंटी फाइव एक ही टेल में नहीं आते, तो इसका ऐसे ही रहेगा, ये सॉल्व नहीं होगा। अब इसको तीन ग्रुपों में बनाना था, क्वेश्चन था कि तीन ग्रुपों में इसको बांट दीजिए, तो जिसका आंसर सेम है तो वो एक ग्रुप में चले जाएगा, ओके। तो यहाँ पे हमने देखा कि टू बाई ट्वेल्व, यहाँ पे देखिए टू बाई ट्वेल्व का आंसर भी कितना है? वन बाई सिक्स, और टेन बाई सिक्सटी का भी आंसर आया वन बाई सिक्स, ठीक है। और वन बाई सिक्स और किसका रखा है, इसका भी आंसर आया वन बाई सिक्स, और इसका आंसर भी आया वन बाई सिक्स, और इसका आंसर भी आया वन बाई सिक्स। तो सबका आंसर वन बाई सिक्स आया रखा है, तो यहाँ पर हमने उसको लिख दिया, इन सबका आंसर वन बाई सिक्स, इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर, इसका आंसर, सबका वन बाई सिक्स आ रखा है, तो इसको एक ग्रुप में रख दिया। अब दूसरे ग्रुप की बात आती है तो थ्री बाई फिफ्टीन का आंसर आया वन बाई फाइव, और वन बाई फाइव और किसका रखा है, वन बाई फाइव आंसर और किसका रखा है यहाँ पे, तो वन बाई फाइव इसका भी आया है, वन बाई फाइव इसका भी आया है, यहाँ पे देख लीजिए। तो इन तीनों को एक ग्रुप में रख दिया, तो इन तीनों का आंसर आया वन बाई फाइव, ठीक है। अब है तीसरे ग्रुप की बारी, तो एट बाई फिफ्टी का आंसर आया है फोर बाई ट्वेंटी फाइव, तो सिक्सटीन बाई हंड्रेड का भी आंसर आया है फोर बाई ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे इसका आंसर भी आया है फोर बाई ट्वेंटी फाइव, और इसका आंसर भी आया है फोर बाई ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो इनको भी मैंने एक ग्रुप में रख दिया, सबका आंसर कितना आ रहा है फोर बाई ट्वेंटी फाइव।
सबका आंसर ये। तो तीन ग्रुप में बांटना था तो one two and three group में इसको बांट दिया गया है। Okay student, now question number eight. तो क्वेश्चन नंबर एट में लिखा हुआ है कि find the answer to the following, write the indicate how you solve them. तो कैसे सॉल्व कर रहे हो तो भी आपने लिखना है। तो एट का मैं यहाँ पे ए पार्ट और डी पार्ट कर रहा हूँ। बी और सी आप खुद कर सकते हैं, इसको देख के जैसे ये और ये होगा वैसे वो दो भी हैं, तो इसलिए मैं उसको नहीं कर रहा हूँ। तो देखिए हमने ये बताना है कि is five by nine equals to four by five, क्या ये और ये दो फ्रैक्शन इक्वल हैं? तो इक्वल बताने के लिए या लेस देन ग्रेटर देन बताने के लिए हम वो तीन चीज़ें याद रखते हैं जो मैंने आपको शुरुआत में बताई थी। तो यहाँ पे देखिए ना ही न्यूमरेटर सेम है ना ही डिनोमिनेटर सेम है, तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से ही हमें पता चलेगा कि कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है। तो यहाँ पे लिख दिया मैंने take taking cross multiplication method. तो फाइव बाई नाइन और फोर बाई फाइव का आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज करना होगा। तो ये फाइव जाएगा इस फाइव के साथ तो आपका ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, और ये नाइन जाएगा फोर के साथ तो आपका थर्टी सिक्स आएगा। तो कौन बड़ा है? तो थर्टी सिक्स बड़ा है। तो इसका मतलब दस five by nine is less than by four by five, ठीक है। देयरफॉर इसका आंसर हमें क्या मिला, five by nine is not equal to four by five. इसका मतलब फाइव बाई नाइन और फोर बाई फाइव इक्वल नहीं है। क्वेश्चन लिखा था क्या ये दो बराबर है, तो हमने लिख दिया ये दो बराबर नहीं है, क्योंकि यहाँ पर हमें पता चल रहा है कि five by nine five by five से छोटा है। अब यहाँ पे चलते हैं डी वाले पार्ट में। तो इसमें भी देखिए ऊपर के नंबर भी सेम नहीं है, नीचे के नंबर भी सेम नहीं है। तो यहाँ पर भी हमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज करेंगे तभी हमें बड़ा छोटे का पता चल पाएगा। तो यहाँ पे हमने वन बाई फिफ्टीन, यहाँ हमने फोर बाई थर्टी लिख दिया। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड यूज करेंगे तो वन के साथ आपका थर्टी चले गया और फोर के साथ आपका फिफ्टीन चले गया। तो थर्टी वन जो थर्टी होता है और फिफ्टीन फोर जो आपका सिक्सटी होता है। तो यहाँ पर भी देख लीजिए सिक्सटी बड़ा है, तो इसका मतलब one by fifteen is less than by four by thirty, इसका मतलब ये वाला बड़ा है। तो यहाँ पर भी हमें क्या पता चला, therefore one by fifteen is not equal to four by thirty, इसका मतलब ये दोनों बराबर नहीं, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ पर भी यही था क्या ये दो बराबर हैं, तो हम लिख दिए दो बराबर नहीं है। Now question number nine, question number nine में लिखा हुआ है कि इला एक लड़की है जो 25 पेज पढ़ती है 100 पेज में से। एक बुक है जिसमें 100 पेज हैं, तो 100 पेज में से 25 पेज इला पढ़ लेती है। और एक ललिता है जो half of the same book, जो इस बुक का आधा पढ़ लेती है। तो who read less, तो सबसे कम किसने पढ़ा, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इन फ्रैक्शन में लिखेंगे हम, इला ने 25 पढ़ा, 25 पेज पढ़े, कितने पेजों में से, 100 पेजों में से। तो यही होगा फ्रैक्शन के रूप में कैसे होता है कि 25 पेज पढ़े, कितने पेजों में से, 100। नाउ 25 वन जा 25 होता है, 25 फोर जा 100 होता है, तो वन बाई फोर इसका आंसर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए जो ललिता है उसने कितना पढ़ा, वन बाई टू।
अब यहाँ पे आपको क्लियर नजर आ रहा होगा कि भाई जब ऊपर के नंबर सेम होते हैं, यहाँ पर इस तरीके का है, अगर ऊपर के नंबर सेम है तो नीचे का नंबर देखते हैं हम कि नीचे का नंबर जिसका छोटा वो फ्रैक्शन बड़ा, तो इन दोनों में नीचे का नंबर ये छोटा है तो ये फ्रैक्शन बड़ा है, तो इसका मतलब इसने ज़्यादा पढ़ा, इसने कम पढ़ा, ठीक है। तो इसने कम पढ़ा, यही क्वेश्चन पूछा गया था, who read, who read less, कम किसने पढ़ा, तो इसका मतलब कम किसने पढ़ा, इसने पढ़ा। तो वही हमने लिखा हुआ है clearly twenty five by hundred is less than by fifty by hundred, यानी कि ये इससे कम है, इसका मतलब इला ने क्या किया है, कम पढ़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये ना सोचे कि फिफ्टी बाई हंड्रेड कैसा है, फिफ्टी बाई अगर हंड्रेड, क्योंकि उसने आधा किताब पढ़ी है, ललिता ने आधा पढ़ा है, तो सौ पेज थे उस बुक, बुक में, तो ललिता ने आधी किताब पढ़ी है, तो यानी कि सौ पेजों में से सिर्फ पचास पेज ही ललिता ने पढ़ा है, इसलिए मैंने यहाँ पर फिफ्टी बाई हंड्रेड लिखा हुआ है। यहाँ पर आप वन बाई टू भी लिख सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। Now और यहाँ पे आप वन बाई फोर लिख सकते हैं डायरेक्ट, और यहाँ पे वन बाई टू, ऐसा कुछ नहीं है, ये अपने तरीके हैं, आप इस तरीके से लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन आप खुद करिएगा, इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पे लिखा हुआ है, इन ए क्लास ए, अभी क्लास है, ए क्लास है कोई, उसमें पच्चीस स्टूडेंट में से बीस बच्चे फर्स्ट क्लास से पास हुए, यानी कि फर्स्ट डिवीजन से पास हुए बीस बच्चे पच्चीस बच्चों में से। और अनदर क्लास बी, एक दूसरी क्लास थी बी, उसमें तीस बच्चों में से, तीस बच्चों में से चौबीस जो बच्चे हैं वो फर्स्ट डिवीजन से पास हुए हैं। In which class were there more fraction of students getting first class, तो आपने ये बताना है कि किस क्लास में फर्स्ट डिवीजन पाने वाले बच्चे ज़्यादा हैं। तो इसको करने के लिए हम इसको फ्रैक्शन के रूप में चेंज करेंगे। सबसे पहले in fraction student getting first class in class A, class A की बात कर देते हैं, तो बीस बच्चे फर्स्ट डिवीजन से पास हुए थे, कितने में से, पच्चीस में से। तो बीस बच्चे फर्स्ट डिवीजन से पास हुए थे पच्चीस में से। अब बी क्लास में भी चले जाते हैं, student getting first class in class B, तो क्लास बी में चौबीस बच्चे फर्स्ट डिवीजन से पास हुए थे तीस बच्चों में से, तो ये हो जाएगा। इसको हम थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं, तो फाइव फोर जो आपका ट्वेंटी होता है, फाइव फाइव जो आपका ट्वेंटी फाइव। अभी फोर बाई फाइव और टेबल से नहीं कट रहा है, एक ही टेबल से नहीं कट रहा है, तो फोर बाई फाइव आपका ये आंसर आ जाएगा। इसको भी हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, तो ये आपका किस टेबल में आ रहा है, सिक्स की टेबल में आ रहा है। सिक्स फोर जो होता है ट्वेंटी फोर और सिक्स फाइव जो होता है थर्टी, तो इसका आंसर आया फोर बाई फाइव। इसका भी फोर बाई फाइव, इसका भी फोर बाई फाइव, इसका मतलब फर्स्ट डिवीजन पाने वाले दोनों क्लास में क्या है, इक्वल है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया कि there clearly an equal number of student getting first class in both classes, दोनों क्लासेस में उतने ही फ्रैक्शन में फर्स्ट डिवीजन से पास वाले, पास होने वाले लोग हैं। I hope you understand this. Thank you for watching.